हेलो फ्रेंड्स, वेलकम, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आज हम क्षेत्रफल का एक प्रश्न करेंगे। तो दोस्तों चलिए करते हैं। एक आयताकार पार्क की लंबाई 90 मीटर है तथा चौड़ाई 77 मीटर है। इसके अंदर चारों ओर 3.5 मीटर चौड़ा रास्ता है। इस रास्ते पर आठ दशमलव पाँच रुपये प्रति वर्ग मीटर की दर से रोड़ी बिछाने का खर्च कितना होगा? तो दोस्तों प्रश्न में क्या दिया है, एक आयताकार पार्क, तो एक आयताकार पार्क बना लेंगे हम। देखिए दोस्तों आयताकार पार्क बन गया। इसकी लंबाई 90 मीटर दी है और चौड़ाई 77 मीटर दी है। इसके अंदर 3.5 मीटर चौड़ा रास्ता है। इसके अंदर एक रास्ता बना लेते हैं। दोस्तों ये 3.5 मीटर चौड़ा रास्ता बना लिया हमने। अब दोस्तों प्रश्न क्या बोल रहा है, इस रास्ते पर आठ दशमलव पाँच जीरो रुपये प्रति दर वर्ग मीटर की दर से रोड़ी बिछाने का खर्चा कितना होगा। तो दोस्तों अब हमको इस रास्ते का क्षेत्रफल निकालना है। तो ये रास्ता इसके अंदर है, आयत के अंदर है। तो इस स्थिति में हम पहले ये बड़े वाले आयत का क्षेत्रफल निकालेंगे और उसके बाद छोटे वाले आयत का क्षेत्रफल निकालेंगे। तो हमको इस रास्ते का क्षेत्रफल प्राप्त हो जाएगा। इस बड़े आयत के क्षेत्रफल में से इस छोटे आयत के क्षेत्रफल को घटा देंगे तो हमें इस रास्ते का क्षेत्रफल ज्ञात हो जाएगा। तो बड़े आयत का क्षेत्रफल निकालते हैं। क्षेत्रफल का फॉर्मूला आप जानते ही होंगे, लंबाई गुणे चौड़ाई। लंबाई 90 है, चौड़ाई 77 है। इसको हल कर देंगे, 6930 मीटर ये बड़े आयत का क्षेत्रफल निकल आएगा। उसके बाद हम छोटे आयत का क्षेत्रफल निकालेंगे। तो दोस्तों छोटे आयत का ना हमें लंबाई दी है ना चौड़ाई दी है, तो उसकी लंबाई और चौड़ाई कैसे निकालेंगे। दोस्तों यहाँ से देखिए, ये टोटल कितना था, 90 मीटर। अब ये निकालना हमें तो 3.5 यहाँ से घट रहा है और 3.5 मीटर यहाँ से घटेगा। तो ये जो 3.5 और 3.5 हम 90 में से दो बार घटा देंगे तो हमें इस ये वाले ये लंबाई प्राप्त हो जाएगी। देखिए दोस्तों निकालते हैं, रास्ते को छोड़कर शेष भाग की लंबाई, जैसा मैंने बताया टोटल कितनी थी, नब्बे थी, दो बार घटेगा, यहाँ पर minus two into three point five, यह जाएगा आपका एट्टी थ्री मीटर। ये लंबाई हमारी आ गई एट्टी थ्री मीटर। अब चौड़ाई में भी वही करेंगे, तीन दशमलव पाँच यहाँ से भी घट रहा है और तीन दशमलव पाँच यहाँ से भी घट रहा है। चौड़ाई टोटल कितनी थी, सतहत्तर मीटर। उसी प्रकार सतहत्तर मीटर में से माइनस टू फाइव ये आ जाएगी सत्तर मीटर। अब दोस्तों इसका लंबाई और चौड़ाई निकल गई है, क्षेत्रफल आसानी से निकाल लेंगे। छोटे आयत का क्षेत्रफल आसानी से निकाल लेंगे, इसका गुणा कर लेंगे, आएगा पाँच हज़ार आठ सौ दस। अब दोस्तों हमें रास्ते का क्षेत्रफल निकालना है, तो बड़े आयत के क्षेत्रफल में से छोटे आयत के क्षेत्रफल को घटा देंगे। रास्ते का क्षेत्रफल इक्वल टू बड़े आयत का क्षेत्रफल माइनस छोटे आयत का क्षेत्रफल। बड़े आयत का क्षेत्रफल कितना था, छः हज़ार नौ सौ तीस, और छोटे आयत का क्षेत्रफल कितना मिला है, पाँच हज़ार आठ सौ दस। इसको इसमें से घटा देंगे, यह जाएगा एक हज़ार ग्यारह सौ बीस वर्ग मीटर रास्ते का क्षेत्रफल है ये। अब दोस्तों हमसे प्रश्न में क्या पूछा है, जैसा आप देख रहे हैं प्रश्न में क्या पूछा है, आठ दशमलव पाँच जीरो रुपये प्रति वर्ग मीटर की दर से रोड़ी बिछाने का खर्च है। तो दोस्तों इस जो क्षेत्रफल आया है इसमें आठ दशमलव पाँच जीरो का गुणा कर देंगे, हमारा आंसर आ जाएगा। रोड़ी छाने का खर्च। दशमलव हटा लीजिए, मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा कि इस प्रकार का कोई भी प्रश्न हो उसमें दशमलव हटा लीजिए।
इसको गुणा कर लेंगे, नौ हज़ार पाँच सौ बीस रुपये इसका उत्तर होगा। अब दोस्तों मैं आपको यहाँ पर एक बात और बताना चाहता हूँ। यहाँ पर दोस्तों इसमें प्रश्न में क्या दिया था कि जो आयताकार वर्ग, आयताकार जो पार्क दिया था उसके अंदर तीन दशमलव पाँच मीटर चौड़ा रास्ता था, तो उसके अंदर। इसी प्रकार दोस्तों कई प्रश्नों में क्या दिया जाएगा कि आयताकार पार्क के बाहर तीन दशमलव पाँच मीटर चौड़ा रास्ता है, तो उस स्थिति में आपको कुछ नहीं करना, यहाँ पर जो माइनस लिया था हमने वहाँ पर प्लस ले लेंगे, तो वही दो आयत बनेंगे अपने, एक बड़ा आयत और एक छोटा आयत, परंतु इस प्लस माइनस की जगह क्योंकि ये अंदर था इसलिए हमने यहाँ पर घटाया, और यदि ये बाहर होगा तो वो जुड़ जाएगा। तो उम्मीद है दोस्तों आपको समझ में आया होगा और अब आपको इस प्रकार के प्रश्नों को करने में कोई भी दिक्कत नहीं जाएगी। धन्यवाद।